अच्छा, लक्षण क्या होते हैं? मतलब हमको कोई Sports Injury हो चुकी है हाथ में, घुटने में या शरीर में, गर्दन में, कंधे में, तो उसके कैसे पहचानें?
जी। जी। जी, जी। Sports Injury अगर आपकी फील्ड पर है, एक्यूट इंजरी है, तो आपको उसी समय पे उस पार्ट में या तो आपको दर्द होगा या सूजन होगा या उस पार्ट को आप काम में नहीं ले सकते। जैसे आपका मान लो कंधा खिसक गया है तो वहाँ पर दर्द होगा, उस पार्ट में सूजन हो जाएगी, आप कंधे को काम में नहीं ले सकते हैं, उसका जो फंक्शन है वो नहीं हो पाएगा। या आपके जैसे पैर में या गु-, आ, पंजे में या घुटने में चोट लगी है तो आप उस पार्ट पे वजन नहीं रख पाएंगे, चल नहीं पाएंगे, वो आप कर नहीं पाएंगे। ये उसके Sports Injury के लक्षण होते हैं।
ये खिलाड़ियों को तो खैर पता चलता है कि भाई उनको चोट आ चुकी है, लेकिन आम व्यक्ति को तो पता नहीं चल पाता है और वो क-, जब भी ऐसा दर्द वगैरह होता है तो वो सिकाई सबसे पहले शुरू कर देते हैं घर पे ही, या कोई मलहम या क्रीम लगाना, ऑइंटमेंट शुरू कर देते हैं।
जी, जी। जी, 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 जी। जी, जी।
तो सेक कौन सा करें और मलहम या जो भी हम ऑइंटमेंट लगाते हैं वो कौन सा लगाएं?
जी, जी, जी। आ, अगर आप Sports Injury का डायग्नोसिस हो गया, मतलब सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है कि आप स्पोर्ट फिजिशियन को या ऑर्थोपेडिक सर्जन या जनरल फिजिशियन है उसको सबसे पहले कंसल्ट करें, उनको बताएं। आप स्वयं ट्रीटमेंट नहीं करें। अगर आप, आ, फिजिशियन से बताते हैं या स्पोर्ट फिजिशियन को बताते हैं तो उसके बाद आपको, आ, ठंडी सिकाई करनी है, मतलब को बर्फ़ का सेक करना है, ना कि गर्म सेक। गर्म सेक करने से उस हिस्से में सूजन और आपकी जो भी Sports Injury है वो बढ़ जाएगी। और इसके बाद आपको उस पार्ट में जो क्रेप बैंडेज है या कंप्रेशन है वो लगाते हैं अपन, और उस पार्ट को ऊंचा रखते हैं। ऊंचा रखने से आपकी सूजन कम होती है, आपकी जो भी इंजरी है उसमें, अ, हील होने में, उसको ठीक होने में मदद मिलती है। जो नहीं करना है वो ये है कि आप गर्म सेक नहीं करें, उसके ऊपर कोई मसाज नहीं करें, कोई मलहम नहीं लगाएं। ये सब चीज़ें हैं जो उस इंजरी को आपके बढ़ा देंगे। और जो करना है वो पार्ट ये है कि आप उस पर बर्फ़ का सेक करें, उसको ऊपर रखें और उस पार्ट के ऊपर में जो क्रेप बैंडेज है उसको अप्लाई करें।
तो जब भी आपको कोई ऐसा खिंचाव, दर्द या लगे कि भाई कुछ ग-, चोट अंदरूनी आई है मांसपेशियों में और आप गर्म सेक करने की सोच रहे हैं, तो ऐसा ना करें। और सबसे पहले तो आपको इसके विशेषज्ञ को दिखाना चाहिए कुछ भी ऑइंटमेंट लगाने या कोई भी दवा खाने से पहले, क्योंकि, अ, वो बेहतर स्थिति में आपको बता सकते हैं कि आपकी चोट जो है वो कितनी गहरी है। हेलो डॉक्टर में अभी समय हो चला एक ब्रेक का, ब्रेक के बाद भी हमारी बातचीत जारी रहेगी।